अगर मैं आपसे कहूँ कि आप बिना शक्कर के, बिना चाय पत्ती के और बिना किसी झंझट के सिर्फ एक मिनट में चाय बना सकते हैं तो क्या आप विश्वास करेंगे? करना ही पड़ेगा विश्वास आपको, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही रेसिपी लेकर आई हूँ। तो यहाँ हम लेंगे आधा कप चीनी। चीनी अगर आप इसको ग्राम में मापे तो ये 120 ग्राम है। इसको डालेंगे मिक्सर जार में और अब इसमें डालेंगे हम इलायची। अगर आपको इलायची का फ्लेवर पसंद नहीं है तो इसको स्किप कर सकते हैं, पर गर्मियों के दिनों में ठंडक के लिए इलायची डालना तो बनता ही है। आप यहाँ पर कोई भी अपनी मनपसंद का इसमें मसाला डाल सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ ना वो पुदीने का पाउडर, हाँ पुदीने का पाउडर अगर आपके पास है तो वो ज़रूर डालें। गर्मियों में बहुत ज़्यादा ठंडक देता है बॉडी को, क्योंकि हम इतने नकटे हो गए हैं ना कि चाय के बिना रह ही नहीं सकते, चाहे कुछ भी हो जाए। तो इसमें चार बड़े चम्मच हमने डाली है चाय पत्ती। तो हम चॉकलेट वाली चाय पत्ती यूज़ करते हैं घर में, तो वही वाली डाली। आप जो भी ब्रांड की चाय पत्ती खुले में यूज़ करते हैं वो ले सकते हैं। इन सबको बढ़िया से हमें पतला सा पीस लेना है। अब हम इनको निकाल लेंगे, तो उससे पहले इसको हम छान लेंगे। चीनी के या फिर इलायची के कुछ भी मोटे क्रिस्टल रह गए होंगे तो वो निकल जाएंगे। इस तरह से एक पाउडर बनके तैयार हो जाता है। सब्र करिए, अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी इसमें और भी कुछ ऐड करना है, क्योंकि सिर्फ एक मिनट में चाय बनाने का तरीका ढूंढ रहे हैं ना हम, तो ये परफेक्ट तरीका मिल चुका है। ये इलायची के बीज है और कुछ चीनी के टुकड़े हैं जो नहीं पिसे, इसको आप चीनी में डाल दीजिए और आपकी नॉर्मल चाय भी इलायची फ्लेवर की बनके तैयार होगी। तो आप देख सकते हैं एकदम पतला सा फाइन पाउडर बनके तैयार हो जाता है। अभी इसमें कुछ और भी ऐड करना है। ऐड करने के बाद इस पाउडर को आप ना छः महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। साथों साथ सफाई भी करते जाएंगे ताकि कुकिंग करने में बढ़िया सा हमारा मन लगा रहे। और अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे अदरक, क्योंकि कुछ लोगों की आदत होती ना, कोई सा भी मौसम हो पर अदरक का फ्लेवर जो है ना काफी पसंद करते हैं। तो यहाँ हम डालेंगे सौंठ पाउडर। अदरक को सुखा करके पीस करके हमने बनाया है सौंठ पाउडर, तो एक चम्मच डाल दिया है। और एक कप यानी कि 120 और 150 ग्राम के बीच में हम डालेंगे यहाँ मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर यहाँ पर आपको अच्छी ब्रांड का लेना है ताकि आपकी चाय जो है ना परफेक्ट एकदम गाढ़ी गाढ़ी बने। जब भी हम मिठाइयाँ बनाते हैं तो मैं आपसे हमेशा बोलती हूँ कि आप कोई से भी ब्रांड का मिल्क पाउडर ले सकते हैं, पर यहाँ आपको स्पेशल ब्रांड का ही लेना है, जैसे अमूल वगैरह काफ़ी अच्छे ब्रांड है ये। और इन सबको बढ़िया से मिक्स कर देना है और फाइनली हमारा ये chai premix बनके हो जाता है तैयार। जब भी आप सफ़र में जाए तो एक छोटी सी डिब्बी में रख लीजिए। और आजकल तो पानी गर्म करने की ढेर सारी सुविधाएं हैं, तो आप थोड़ा सा पानी गर्म करिए, बढ़िया से खोलाइए, उसमें डालिए और ये बनके तैयार हो जाता है। किस तरह से बनाना है मैं आगे बता दूंगी। अगर इसमें आपको चीनी या फिर चाय पतली बने तो उसके लिए भी मैं बता दूंगी कि आपको क्या करना है। इन सबको एक एयर टाइट कंटेनर में हम भर लेंगे और उसके बाद इसको कर लेंगे हम स्टोर।
तो यहाँ देखिए इसको भर लिया है और ढक्कन लगाएंगे बढ़िया टाइट और इसको रख देंगे। देखिए कितना बढ़िया ये प्रीमिक्स लग रहा है। और अब बनाते हैं हम इससे चाय। तो सबसे पहले हम करेंगे पानी गरम। तो एक बाउल लेंगे और यहाँ मैं बच्चों से कुछ मस्ती कर रही थी इसलिए ऐसे हैंड मूवमेंट्स हो रहे थे। तो यहाँ पर पानी को अच्छे से खोला लेना है और अब इसमें हम डालेंगे गिलास में ये प्रीमिक्स। तो जो नॉर्मली छोटे कप से हम बनाते हैं ना, कटिंग कप, तो उतना बना रहे हैं, तो उसके लिए जो है ना हमें यहाँ पर दो चम्मच लेना है ये प्रीमिक्स। और अब इसमें डाल देते हैं ये खोलता हुआ पानी। उसके बाद बढ़िया से इसको जो है ना मिक्स करना है और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम रख देंगे इसको सिर्फ एक मिनट के लिए, ऐसे ही छोड़ देंगे नॉर्मली, कुछ भी ऐड नहीं करना है। यहाँ पर अगर आपको लगे कि हमारी चाय पतली बन रही है या फीकी बन रही तो आपको क्या करना है, इसमें और मिल्क पाउडर ऐड कर देना है और उसके बाद आप इसमें पिसी हुई चीनी पाउडर ऐड कर दीजिए। एकदम परफेक्ट मिठास और सारा बैलेंस आप अपने हिसाब से चेक करके यहाँ पर प्रॉपर कर सकते हैं। तो यह देखिए इसको छान लेंगे और ये हमारी चाय सिर्फ एक मिनट में बन करके तैयार हो जाती है। सफ़र में जब बहुत ज़्यादा चाय की ग्रेविंग होती है तो आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अपने बैग में छोटे से पाउच या छोटी सी डिब्बी में भर के इसको रख लीजिए। तो ये चाय एकदम परफेक्ट है, आप इसको ट्राई करें। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। अगर आप चाहते हैं कि मैं कॉपी का प्रीमिक्स वीडियो लेकर आऊं इंस्टेंट वाला, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं, नेक्स्ट वीडियो उसी के ऊपर आ जाएगा। आप इसको एंजॉय करें। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, टिल then bye bye.